Hello friends, welcome back to Ranikitchenzone. Friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ Amazing किचन के tips and hacks. वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। सो विदाउट एनी डिले देखते हैं आज की टिप नंबर वन। तो देखिए, इस तरीके के हेयर ड्रायर का इस्तेमाल हम अपने बालों को मैनेजेबल रखने के लिए करते हैं, बट जब आप इसको रखते हैं ना तो ये इसके वायर खुल जाते हैं और काफ़ी मैसी सा दिखने लगता है। तो जब भी आप इसको रखें तो इस तरीके से इसके नेक में अच्छी तरीके से लपेट करके वायर को रखें, ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा, जिसकी वजह से इसकी वायर उलझेगी भी नहीं और बिल्कुल आपका घर मैसी नहीं दिखेगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने नेट ले लिया है और ये नेट कहाँ से मैंने पर, लिया है, परचेज़ तो देखो नहीं किया है इसको। जब आप सब्जियाँ खरीदने जाते हैं ना, जब बल्क में सब्ज़ी लेते हैं तो जो सेलर होते हैं इसी तरीके की नेट वाली बोरी में डाल करके सब्जियों को आपको देते हैं। तो आप इसको बिल्कुल कूड़े में मत फेंकिएगा, आप इसको संभाल के रखिएगा, क्योंकि हमने अपने ऑलरेडी कुछ वीडियोस में बता रखे हैं इसके tips और यहाँ पे मैं कुछ डिफरेंट टाइप से कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं वो भी मैं बता रही हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि जितने भी इसके पार्ट खुले हुए हैं उसको इस तरीके से फॉइल पेपर लगा करके प्रेस गरम करिए और अच्छे तरीके से इसको प्रेस कर दीजिए। एक साइड आप इसको ओपन रखिएगा और जितने भी इसके शार्प एजेस हो गए हैं ना उसको कट कर लीजिएगा ताकि ये आपके हाथों में लगे नहीं। अब देखिए यहाँ पे मैंने सोप ले लिया है, सोप को इसके अंदर डाल देना है।
ऐसा मैं क्यों कर रही हूँ मैं सब कुछ बताऊँगी, इसलिए वीडियो को आप फुल वॉच करिएगा बिना स्किप किए हुए। वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आ रही होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और इसी तरीके की बहुत ही Amazing किचन के tips and tricks देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। अब देखिए हमने सोप को रखने के बाद इसको अच्छे तरीके से ऊपर इसको चिपका दिया है ताकि निकले नहीं। अब यहाँ पे हमने एक डोरी भी बना ली है ताकि इसको अच्छे से हम हैंग कर सकें। तो देखिए बच्चे जब नहाते हैं ना बाथरूम में तो कई बार ये जो साबुन होता है बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो जाता है, जिसकी वजह से पॉट में भी गिरने का डर होता है। तो आप इस तरीके से नेट लगा के रखेंगे ना, बहुत अच्छी सी ग्रिप बनेगी इसके अंदर। साथ के साथ ये नेट आपकी डेड स्किन को भी निकालने में ज़्यादा हेल्प करेगी। और यहाँ पे देखिए मैंने इसकी डोरी भी लगाई थी ताकि जब आप इसको यूज़ कर लें तो इसको कहीं भी आप हैंग कर दें ताकि इसके अंदर का जितना भी पानी वगैरह है वो अच्छे से ड्रेन आउट हो जाए और ये साबुन हमेशा ड्राई बना रहे। तो छोटी सी टिप है, पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए जीन्स ले लिया है मैंने। वैसे तो हमने बहुत सारे तरीके जीन्स फोल्ड करने के शेयर किए हुए हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो जा कर के ज़रूर हमारे चैनल को चेकआउट करिएगा। तो देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो वेस्ट वाला पार्ट है ना उसको अंदर के साइड में फोल्ड कर देना है। अब ये जो बॉटम है, बॉटम को भी एक एक करके दोनों साइड में फोल्ड करना है। जैसे ही आप इसे फोल्ड करेंगे ना आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे एक और फोल्ड लगाना है।
तो फोल्ड करते ही देखिए आपको एक पैकेट सा बन जाएगा ये। इस तरीके से फोल्ड किया हुआ जीन्स बिल्कुल भी खुलता नहीं है और जो आपका वार्डरोब है ना उसको भी क्लटर्ड नहीं बनाता, मैसी नहीं दिखाता। अब देखिए हमने इसको दोबारा इस तरीके से फोल्ड किया है। अब ये जो जीन्स है ना बहुत ही अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज हो जाएगी और छोटी सी जगह में ढेर सारे आप जीन्स को ऑर्गेनाइज करके रख पाएंगे। देखने में भी खूबसूरत लगता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देख लीजिए हमने एक फिर से वही बोरी ली है जो नेट वाली बोरी की बात कर रही थी मैं। अब आपको करना क्या है कि देखिए इसको थोड़ा सा ना लंबाई में कट कर लेना है। ये वाली जो बोरी है ना मैं इसको संभाल के रखती हूँ क्योंकि ये मल्टीपर्पज़ है, बहुत जगह इस्तेमाल में आती है। तो देखिए यहाँ से हमने एक रेक्टेंगल पार्ट कट कर लिया है। अब इसको ना इस तरीके से आपको फोल्ड करना है। अच्छा, ये बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है कि आपको छोटा बड़ा जैसा भी आपको बनाना है ना उस हिसाब से आप इसको फोल्ड करिएगा। इसको फोल्ड करेंगे ना तो आपको तीन साइड इसके ओपन दिखाई देंगे। तो आप उसको अच्छी तरीके से जैसे मैंने पहली टिप में बताया था उसी तरीके से फॉइल पेपर को रखिएगा और इस पर प्रेस लगा दीजिएगा। गरम प्रेस ना बहुत ही अच्छी तरीके से इसको चिपका देता है। एक बार के स्ट्रोक में ही आप अच्छी तरीके से इसमें देखेंगे कि ये बिल्कुल पेस्ट हो जाता है। अब देखिए एक साइड हमने कर दिया, इसी तरीके से देखिए दूसरा साइड भी कर लेना है। अगर आपको लगे कि तीसरा साइड भी आपको चिपकाना है तो आप उसको भी चिपका सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो साइड को ही चिपकाया था। अब देखिए जो पार्ट इसके थोड़े शार्प हो गए ना, आप इसको भी कट कर लीजिएगा। तो देखिए ये बहुत छोटा सा बहुत ही प्यारा सा एक बर्तन धोने का टूल तैयार हो गया है। ये बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करता है और आपने एक बार बना लिया ना तो ये एक साल तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और झाग तो बहुत ही अच्छा करता है। अगर आप कंपेयर करें ना इसको दूसरे स्क्रॉच ब्राइट या फिर किसी भी चीज़ से तो ये उसमें बेस्ट निकलेगा। देखिए आपके सामने ही मैं बर्तन को वॉश कर रही हूँ और ये थोड़ा सा हमने इसमें विम लिक्विड जेल लिया और कितना ज़्यादा ये झाग कर रहा है। झाग के साथ साथ चूँकि ये बहुत ही ज़्यादा खुरदुरा है तो बर्तन को भी अच्छे से साफ़ करता है। तो इस तरीके से आप अपने नेट अगर आपने रखा हुआ है तो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ना चेन पड़ी हुई है। अगर आप ब्रेसलेट वगैरह पहनते होंगे तो आपने भी ये प्रॉब्लम ज़रूर फेस किया होगा कि एक हाथ से ना ब्रेसलेट पहना नहीं जाता है, वो जो हुक होता है ना हुक लगता ही नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैंने पेपर क्लिप का इस्तेमाल किया है। जो हुक होता है ना आप उसमें इस तरीके से फंसा दीजिए और अपने एक फिंगर से इसको पकड़े रहिए और बस आपको जिस तरीके से ब्रेसलेट को बांधना है बांध लीजिए। और बांधने के बाद देखिए ये बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है इसको लगाना।
तो बिना किसी हेल्प के, बिना किसी दूसरे की मदद के बिना भी आप इसको अच्छी तरीके से पहन सकते हैं। तो ये भी छोटी सी टिप है, आई होप आपको अच्छी लगी होगी और आप इसको यूज़ भी करके देखिएगा, काफ़ी आपको सेटिस्फाइंग भी लगेगा। देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पे देखिए जो जाला साफ़ करने वाला ये जो टूल होता है ना, यानी कि ब्रूम होता है, आपने देखा होगा कि जब ना आप इसको कुछ टाइम तक यूज़ करते हैं तो जहाँ से इसकी चूड़ी होती है, यानी कि जहाँ पे हम इसको कसते हैं, वहाँ से आप इसको कसने के बाद भी ना ये ढीला रह जाता है, ये मतलब हिलता डुलता रहता है। तो इसके लिए देखिए सबसे अच्छा सा एक उपाय है कि आपके घर में अगर बलून पड़ा हुआ है तो आप ना ये जो ऊपर का पार्ट होता है उसको कट कर लीजिए। कट करने के बाद जहाँ से इसको हम ट्विस्ट करके कसते हैं ना, वहाँ पे आपको इसे लगा देना है। अच्छी तरीके से नीचे तक खींच दीजिएगा। और अब जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है आप उसको रखना है तो रखिए, काटना है तो उसे कट कर लीजिएगा। अब देखिए, अब ये जो ब्रूम है ना, आप इसको लगाएंगे इसके अंदर तो ये बिल्कुल अच्छे से इसमें एकदम फिट हो जाएगा। यानी कि जब हमने इसमें बलून लगाया तो ये इसके अंदर एक ग्रिप बनाएगा, जिसके वजह से ये बहुत ही अच्छी तरीके से कसेगा और अच्छे से वर्क भी करेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। आज के टिप में से कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ थैंक्स। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye and take care.